नमश्कार एंड वैलकम टू उन्यती कमपेटिशन क्लाफे आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जनसंख्या एवं नगरी करण के बारे में जनजाती के बारे में और विवित के बारे में और वीडियो सुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा कि अगर आपके बास एक्जाम का टाइम रियल में बहुत कम है और आपके माइंड में एक उतल उतल चल रही है कि सुरुवात कहां से करें क्या पड़ें कितना पड़ें जीयस का एरिया बहुत ब्रॉड है बहुत है कि आपको कम जाव नुख करते रहे हैं तो आप सबसे पहले इस लिगुक को खतम करिये जे पुक है ापकी घटना चकर बुक इस book में बहुत ही basic questions दिए गए हैं और सभी questions काफी important questions है तो इस book के सभी वीडियो आप देखिए घटना चाकर प्रेलिश में जाईए उसके सभी वीडियो वाच करिए अगर आपके बास डाटा बहुत कम है net की speed आपकी बहुत slow चलती है तो आप से मैं कहना चाहूँगा कि से भी purchase कर सकते हैं दोनों option आपके पास में है online वीडियो वाच करने है online देखिए playlist को अगर offline study करनी है मतलग book के मादम से study करनी है तो बुक का purchase कर सकते हैं देखिए तरीका बस के वाल यही है time कम है तो प्रेवेस एरक के questions लगाने सुरू कर दो और time बचे अगर आप सब के सब बुक को ठंक से खतम कर लेते हैं प्रचेस करने के बाद में जा फिरी वीडियो को ठंक से watch कर लेते हैं और उसके बाद आपके बस time बसता है तो मैं कहुंगा कि आप केवल mock test लगाए बस एक्जाम में जाने से पहले कम से कम पांस दस्तों mock test लगा के जाना जरूर उससे क्या हम से कहता है कि अभादी के ब्रदी दर का RE क्या है अभी प्राइ क्या है जरूरी नहीं कि आपको अग्साम में आपको आपको अभी प्राइट दे तो थोड़ा सा वो जो पर्देशन को लांवेज होती है ऐससे डेपार्मेंट धोड़ जी change कर देता है तो हमको पहली बात त पर देखेंगे तो न बढ़ सकती हैं तो इसके डार 2 तो इसका राइट आंसर पर फोकस तरना है तो उसका राइट आंसर है जनम और मिट्तु दर के बीच का अंतर यह कलाता है अबादी की ब्रद्दीदर, अब थोड़ा सा यह जो यलो से करूर्ट का है लेड इसके बारे बढ़ते हैं कि देखिए, जन्सक्या जनक्या विस्पोड की अवस्था को जन्सक्या को जन्सक्या को जरमा देती है, कभी जो एरिया है उसका नाम है XYZ ठीक है XYZ महले में आप रहते हैं और XYZ महले में जो है एक दिन में 100 बच्चे जनम लेते हैं और एक दिन में केवल एक ही जो व्यक्ति है उसकी डैथ होती है एक के तरह से क्या होगा साफ आपको दिखाए जिरा जनसंक्य का विस्फोड होगा विस्फोड क्या वो जनसंक्य क्या करेंगी पूरे उस आपके XYZ महले में विस्फोड पैदा कर देगी संतुलन खराब हो जाएगा रोज़गा लोगों को नहीं मिलेगा खाने के लोगों को वो कम हो जाएगी जितने लोग बढ़ेंगे तो सबको लाइड चाहिए है इलेक्टोसीटी घाये बढ़े चाहिए है कुलर चलाना हो एक्षीप हो जाएगा तो ऐक सिड़ सिल देशों में ऐसी वस्ता देखी जा रही है दिखिए एक होता है विकसित देश आपको पता होग होते हैं मैं इसके बारे में थोड़ा सा को बताना चाहूंगा अगर आपको पता है तो बहुत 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 अच्छी बात है और जिनको नहीं पता है तो वह घ्यान से सुनिए विकास सिल देश वह देश होते हैं जो परगती के इस तर पर होते हैं परगती करी नहीं होती उन जर्मदर मापती है एक वर्ष के दुरान जर्मों की संख्या प्रती कितनी होनी चाहिए एक हजार होनी चाहिए तो एक हजार अबादी पर एक वर्ष के दुरान जर्मों की संख्या को जर्मदर कहते हैं आप यादत किएगा एक वर्ष के दुराँ जर्मों की संख्या को जर्मदर कहते हैं बढ़ते हैं कोशन नमबर थे की ओर नम्रिकित में से किस भारती राज्ये में अनुसूची जंजाती अबादी का सबकेंद्रन सबसे अधिक है यह मद्धे परदेश में कोशन नमबर 4 जन्गर्णा के संदर में परियुक्त पद लिंग अनुपात को सही वाणन निम्ड में से कौन सा है प्रती investors पर माहिलाओ की संखर किस नहीं लिंग Anda देख़ो क्या होता है कि एक हजार पुर्सों पर जितनी महिरा होती है उसको वोटर लिंग आनो पाद जैसे कि आप नॉर्मल अपने आपको कोई एरिया है आपकी गली है मानो एक्साइजट गली ठीक है यह स्टीट है इसमें आप रहते हो तो आपकी पूरी गली में कितने कितने लोग जैंट से कितने लोग वहां पर कितनी लेडिस हैं तो आपको अच्छे सा आइडिया होगा अगर आपने आपको रहते हुए काफी टाइम हो गया तो आइडिया होगा इस गर में इतने में इतनी है जैंस इतनी है जैंस लेडिस करके आपने पूरी गली कि कर ली अपकर करेंगे उस पूरे ज इंडिया में कैसे निकालते हैं वो निकालते हैं प्रती हजार पुर्सों पर महिलाओं की संख्या कितनी है छोड़ा से एक्जाम्बल था है वैसे इतना बताने कि मुझे आवशकता नहीं थी यह सबागो बता होगा कोश्चन में भालत में जन संख्या के घनत्र की परिभाशा 2006 में बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 60 और की भारत के राजियों में से प्रती वर्ग किलोमीटर अधिक तम जन संख्या वाला राज्ये कौन सा है यह आपका पश्चिम बंगाल याद रखेगा पश्चिम बंगाल कोश्चन नमबर 7 है भारत में सबसे अधिक सबसे घनी अबा अंतिम जनगर्णा से अनुसरा पूंच रहा है 2011 में अभी जनगर्णा होई थी आपको पता होगा और जिसने वर्ष बाद होती है आपको पता है जनगर्णा जो होती है भारत की कितने बर्स वढद होती है यह आप मुझे कमें बाक्स में लिखकर भेजेंगे एक कोश्चन मैं आपको देता हूँ शायद इसका कोई कोशन अभी नहीं आएगा वीडियो में अगर आएगा तो मैं कुछ नहीं कहा सकता अगर आएगा तो फिर आप कमेंट मत करिएगा ठीक है यह आपका बढ़ते हैं कोशन नमबर नाइन की और कि उस राज्य का नाम बताएं जिसमें घंत्व सबसे कम है यह आपका एपी आरुडांचल परदेश कोशन नमबर टैन है 2001 की जनगर्णा की अनुसार याद रखेगा 2001 की बात करना जनसेंकर का अधिक्तम घंत्व किस राज्य में है यह है दिल्ली में 2011 के अनुसार देश में सबसे अधिक घंत्व निम्न में से किसने दर्ज किया यह करा दिल्ली ने 2000 कोशन नमबर टैन में 2001 था और 2011 में आपने देखा यह तब भी क्या था यह दिल्ली ही था आप याद रखेगे दिल्ली भारतिय जंगरणा के इतियास में किस काल अबदी को आगे की और एक बड़ी चलान कहा जाता है बहुत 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 प्यारा कुश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् तो नाइंटीन सिख्टी वन के बाद में तो इसको निरंतर बढ़ती चली गई बढ़ती जली गई तो इसमें डिक्रीज नहीं हुई भारत जंसंख्या तो इसलिए बोरा गया उसको आगी और बड़ी चलांग बड़ी चलांग का मतलब एक लंबा दायरह उसने तैय करा किसने जंसंख्या ने जंसंख्या लंबा दारह कप करीगी तैया है जब जंसंख्या बढ़ेगी ठीक है जाद अखीगा 1961 से 1971 के बीच में अब बढ़ते हैं कोश्चन नमबर 13 की ओल इसी के सम्मदी मैं एक बात थोड़ा सा और करूँगा देखिए इसमें बताये गया आपको कि इ देखिए हर चीज का बैलेंस बहुत जुरूरी है जंसंख्या का ज्यादा बढ़ना भी हानिकारग है और जंसंख्या का नेगेटीव होना मतलब कम होना निरंतर वो भी हानिकारग होता है तो नेगेटीव ब्रदी दिंदर किस जसक में दर्श की गई यह करी गई 1911 से 1921 के पीच में और इसमें कितने नेगेटीव परसेंट आप से पर्सेंट तो कम से कम नहीं पूछेगा लेकिन हाँ जो बच्चे स्टेट पीच्ट से त्यारी कर रहे हैं जिनका यूपी की कोई भी त्यारी करते हैं MP की कर रहे हैं उतराखंड का कोई भी आप एक्जाम दे रहे ह जनसंख्या के बारे में तो जनसंख्या आपकी सो दो सो हजार लाक में नहीं होती है तो इसलिए माइनस 0.31 परसेंट भी बहुत बड़ा एमांट होता है आगे बात करते हैं कोश्चन प्रोटिन की नियुंतम इस्तरी पूरुस अनुपात वाले भागतिय राज्ये की पहच इसले हिस्से पर है यह चंडीगाड कोश्चन नमर 16 जनसंख्या 2001 के अधहार पर कि शहरों का सही करम कौन सा है तो यह आपका ग्रेटर मुंबई दिल्ली कलकटा चेनई और बैंगलोर याद रखेगा क्या ग्रेटर मुंबई दिल्ली कलकटा चेनई और बैंगलोर बढ़ते हैं अगले कौश्चन के ओर कौश्चन नमर 17 कि पिछली जनगरणा 2001 में जनसंख्या ब्रदी की सबसे अधिक दर भारत के किस राज्जी में दर्ज की गई यह करी गई नागलेंड और जबकी 2011 की जनगरणा के अंती माकलो के अनुसार सरवाधिक जनसंख्या ब्रदी वाला राज्जी था मेगलेंड पहले था नागलेंड अब क्या है ब्रदी दर वाला राज्जी अब है आपका मेगलेंड याद रखेगा कम आयू के लोगों का परसेंटेज कितना है यह आपका 75 परसेंट कोशन नमबर 19 2001 की जनगरणा के अनुसार जनसंख्या की द्रश्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्जे कौन सा है यह उत्तर परदेश कोशन नमबर 20 कि भारत के किस राज्जे में गरीबों का परतिशत से अधिक है तो यह उडिसा का याद रखेगा कहां का यह यह आपका उडिसा का कोशन नमबर 21 की भारती अबादी का कितना परसेंट अधिकारिक रूप से गरीबी रेखा के नीचे है यह 30 परसेंट से कब और बात करते हैं कोशन नमबर 22 की वर्स 2001 की जनगरणा के अनुसार 1991 से 2001 की अबदी के दौरान जिन संक्या की ओसत वर्सिक बड़ी दर है लगबत कितनी 1.93 आगे बात करते हैं कोशन नमबर 23 की आवास और सहरी गरीबी उनमूलन मंत्रारे द्वारा हाल ही में जारी किये गए आंकडों के अनुसार गंदी बस्तियों के सबसे अधिक संक्या न क्या है गंदगी बहुत ज़्यादा है साफसवाई कम है जहां पर तो वह आपका आंध्रपरदेश याद रखे क्या है वो वह आपका आंध्रपरदेश कॉष्ट नमबर 24 कॉन सा जोडा टूइन सिटी नहीं है देखे टूइन सिटी कौन कौन सा है पहले तो अभी नोट कर लीजे हैद्राबाद और सिकंदराबाद जो है आपका टूिनि सिटी यह आप देख रहे हैं नीचे वह को थे दराबाद रूडा ए तो यहां पर क्याएं पुशन्स पूचा गया सोंगई पार एकिसा तो नहीं पर है ठी से क्या आप से तम्सक्रिएJack लेकिन नहीं है क्या डी तो यह आप दिल्ली और नहीं डिल्ली टुइन सिटी नहीं है जो है आपका पुरानी दिल्ली और क्या है आपका नहीं दिल्ली यह टून सिटी में आते हैं तो इसलिए डी क्या होगा हमारा यहां पर राइट आंसर होगा जो नहीं है क्या टून सिटी बात करते है कोशल से अधिक शाक्षर सं-धराज्ये कौन से यह लक्ष देव और इसखेकर ततनी है 80% संगरयजी के बात कर रहा अरव से सल्टी के बात कोड़िया है तो वो चैनल के कड connect काण साथ हो जो और बंता नविन टम अनुमानों के अनुसर भारत में साक्षर दर percentage है कितनी मतलब ओल अलोवर इंडिया में इतने % लोग जो है वह educated है पड़ी लिखिए है क्या count करा गया यह करा गया 65% जो जन संखिया है यहां की वह क्या है साक्षर है educated है पड़ी लिखिया है कोशन नमबर 27 कि भारत में जनसंख्या ब्रद्धी की दर अधिक है क्योंकि मिर्त्यु दर में कमी आई है किन्तु जर्म दर अधिक बनी हुई है फिकच्वोष कोमन सी बात चिस और ज्यार ज्यादा होगी और मिट्ती देर काम तो क्या होगा जनसंख्या की ब्रद्धी होगी कोर्शेर मर रमा टुबंटी एट है भारत में जनसंथ्या के त्यरित बृद्धी का पर्मुक और अक्या है ये है उच्छ जनमदर और गिर्ती मिट्यूदर कोशन में 20, 2011 की जनगाणा की अंतीम परिणामों के अनुसार भारत में लिंग अनुपात कितना है ये है 914, 2011 के अनुसार कोशन में 30, भारत में महिला अबादी की कमी के लिए मुख्य उत्तरदाई निम में से कौन सा है ये है समाजी कारण कोशन में 31 है कि जुलाई 2011 में घोशी जनगाणा के अंकड़ों के अनुसार अभी तक गावों में रहने वाले भारतियों का पर्तिशत क्या है ये है 70% और जुलाई 2011 में घोशी जनसंख्या के आंकडों के अनुसार सहरी छेत्रों के तुलना में गरामिड छेत्रों में सिसू लिंगानुपात में कम ही है ये है आपका चार गुना आगे बात करते है कोश्च नमबर 33 कि 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत के किस राज्ये की जनसंख्या सबसे कम है तो वो है आप सिक्किम की थोड़ी सी डीटेल हम पढ़ लेते हैं इसके बारे में 2011 की जनगरणा के अनुसार भारत के सिक्ख्यम राज़ी की जन संख्या इतनी सबसे कम है जबकि केंद सासी पटेस्व की राज्यों में सबसे कम जन संख्या लक्षदेप की है है जो है 342 कोशन मा 34 कि 2011 की जनगर्णा के अनुसार निवन में से कौन सा कथन सही नहीं है कौन सा कथन राइट नहीं है पूछा गया है तो इसमें है साक्षरों की ब्रदी में पूर्चों की संख्या महिलाव से अधिक है तो ये गलत है ठीक है तो ये कथन क्या है सही नहीं है कुश्च नमबर 35 है वर्स 2011 की जनगरणा के अनुसार कौन सा संग राज्य चेत्र बाल लिंग अनुपात के निचले इस्थान पर है तो वो है आपका चंडीगड कुश्च नमबर 36 कि किस राज्य में महिला साक्षरतादर सबसे अधिक है यह केरल में और वर्स 2011 की जनगरणा के अनुसार नमर्कित राज्यों में से किस राज्य में इस्तरी और पुरुष साक्षरता में सबसे अधिक है अधिक अंतराल है तो यह आपका राजिस्थान में याद रखेगा अंतराल जो है वो है क्या राजिस्थान में अब थोड़ा सा इसकी के अधिक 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 है और जो लेडी जन्य वह केवल 91.98 परसंट ठीक है चल जाएगा केरल काफी अच्छा है ऐसी बात नहीं है एड्यकेशन के मामलों में मैक्सिम जो है केरल में एड्यकेशन से उत्तरा परदेश में 79 परसंट पुरूस हैं और महिलाय क केवल मातर 59% ही क्या है सक्षित है मत्यपर्दिस की बात करें तो 8060 पूरूस और 60% क्या यहां पर इस्तरी हैं अब बात करते हैं केवल केवल वन लानल जीके के बारे में देखिए इस बुक में कुछ नई खास बात ही देगई हैं कुछ मतलब के वनला जीके भी देगई में इस्तरी पुरुस अनुपात प्रती हजार पुर्चों की तुलना में इस्तरी की संक्य एक हजार से अधिक है अगरा जो पॉइंट है वो है भारत की जंगर्णा 2001 के अनुसार बिहार राज्ये की साक्षरता की दर सबसे कम है का शीtt Pat reckes juda अब में बात करते हैं जंजाति के बारे में वें कि लिए मैंcket से अचछा अक्याओ आधे के अधित-उफ ऐसे सबी अध्ये ग्साम के लिए हैं में सभी एकजाम में एक नर्न चै schemes में या फिर अधर एकजाम में नहीं करकूँ नाहीं इता है था आप उसके आपको अधिरीब तो किरें श्रीक से लेखना पुमिasında मतां श्राइव है या मैं सुझ और या करूइबल लैंकि को मिले से थांट नहीं समझाओंगा मैं डिकान आपको All आप सबसे पहले याद करिए जंजाती अपनी नोट बुक अब कम से कम उठा लिए अगर वीडियो कम से कम अगर दो बर प्ले करते हैं एक वीडियो तब तो मैं मानता हूं कि आपको सभी कुशन से जाद हो जाएंगे अगर दो बार वीडियो आप वाच नहीं कर सकते हैं पैरे बातों को आप टायम नहीं होगा दूसरी बात कि जीओ का 1GB पर दे फ्री है ना कि 100GB पर दे तो मुझे को पता है कि डाड़ा कि आपको कमी हो सकती है तो प्लीज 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 नोट बुक उठाए पैन उठाए ल लोग कूकी काफी बोलते हैं मडीपूर के लोग क्या करते हैं कूकी काफी जादा बोलते हैं तो आप करती कूकी जो किस्टराजियnehmer मेयमार और बांग्लाद जाती है आगे बात करते हैं खासी और गारो जातियां ये कहां के मुख्यत है ये कहां पर पाई जाती है हम बात करें जनजाती की खासी और गारो दोने क्या है जनजाती है जाती है गारो खासी जहिंतियां ये सब क्या है जातियां और ये पाई जातियां आपकी मेगाले में और जनजा महराradas me 36 में और उडी सराघ्य fan aver भारत कि सबसे बटी जिनजाती कौन सी यह गवन जो सबसे बड़े च्हेत्वल्स को सब्सक्राइगी सब्सक्न से मैं अबी आप देख़े कुष्च engineering 4 ये मैं इसको हाइलाइट कर रहा हूं और पढ़िए कोश्चन नंबर फाइव दोनों में क्या डिफ्रेंस है दोनों में कुछ खास डिफ्रेंस नहीं है बस केवल कर दिफ्रेंस को थोड़ा सा चेंज कर दिया मॉडिफाई कर दिया 2010 में कुछ अलग करी किसे पुछा गया था हल्क के वर्डों का हेरी फेरी करा और आपके सामने 2013 में पूछ लिया ऐसे ही ऐसा करता है बस गुमा फिरा के कोश्चन से पूछ लेगा वहीं पर आप बच्चे कं तो इसलिए कहता हूं कि केवल एक बुक को दस बार पढ़िये अच्छे से पढ़िये बजाए कि दस बुक का ध्ये लगा करके दस बुक को किसी भी दस बुक में से एक बुक को ना पढ़ना दस बुक के हम ध्ये लगा तो लेते हैं उसमें एक भी बुक को के अधंसे पढ़ क्यों नहुंहा है बढ़ते हैं करेंड बाखी करक्षन कभी कभी जारा हो जाती है भरत्रे कोश्चर ममर्सिक्स में सजाथिया मंगोला भारत अथं कहाँ पाए जाते हैं अगयाया नुद्टर फूरा टीन Internet अई आपको दे दिया लेकिन ये पाई जाते हैं ये पाई जाते हैं उत्रपूर्व चेत्र में अब बात करते हैं थोड़ा सा करते हैं इसमें ये बनेगा आपका बिहार राजिस्थान पश्री बंगाल कथा मद्य परदेश में से राजिस्थान राज्ये में संथाल जंजाती नहीं रहती हैं आप से एक्जाम में ये कोशन पुछ आगे था नाइंटिनाइन में तो आपको बास चार उप्शन दे गए थ से हरियाना राजिये में कोई अभिग्याद जंजाती समुदाएं नहीं है आपसे पूछा गया था है एक्जाम में ये तो आप याद रख those該 अल में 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 मेरमार से आया था जो कहाँ पर जाके बसा ये बस असम में जा कर хлоп यराज श्री चावतर करते हैं अगले पॉइंट की कि अगला पॉइंट तो कुछ हाई नहीं अब तो हम करेंगे स्टार्ट विभित के बारे में जैसा कि हमने देखा था कि हम इसमें वीडियो में डिसक्स करेंगे आप से जंसंक्या के बारे में नगरी करण के बारे में जंजाती के बारे में जंसं जो बाण आई है उस तर रिजन क्या है वह अपवाह चेत्रों में वन कटाई में ब्रद्धी हुई है मतलब इसके आसपास के एरियों के जो वन है काफी स्पीड से काटे गए हैं अगर वन स्पीड से कटेंगे तो क्या होगा तबाई बहुत पड़ी होती है वनों को काटने से बही जो जनवी जानवर होते हैं उनका आसरा उनका हम लोग घर शिन लेते हैं और जो मिट्टी की जो पकड़ होती है वो खतम हो जाती है अगर मिट्टी जितनी ज्यादा स्ट्रांग होगी पाने को वो उतनी हिम्मत के सांथ रोप सकती है अगर मिट्टी काफी सौफ हो जागी तो क्या करेगी पानी जो होगी मिट्टी पर क्या होगी हावी हो जाती है और एक बान का बहुत ब लक्षन के लिए भारा सरकार ने निमकित में से किसे समुंदरी पार्क घोशित किया यह आपका कच्छे की खाड़ी समुंदरी पार्क घोशित किया यह कब करा यह करा गया सन 1982 में समुंदरी पार्क के रूप में 110 स्क्वार किलो मीटर वर्ग किलो मीटर छेत्र को घोशित किय बारत में युनेस्को के विस विरासत स्थलों की सूची में नमिन्तम संयोजन लाल पिला है कोशन नमर फाइब की निम्निखित में से किस परवती है इस्थल के नाम का अर्थ ब्रजपात इस्थल है यह आपका दार्जलिंग और इसको बोलते हैं याद रखेगा दा लैंड ऑफ फंडर बोल्ट के नाम से कौन सा इस्थल फेमस है अपसे एक्जाम में यह भी पूछ सकता है या तो ब्रजपात इस्थल पूछेगा या फिर आपसे बोलेगा दा लैंड अफ थंडर बर्ड दोनों में से कोई भी वर्ड आपके सामने कोशन मे रख सकता है ब्रजपात उसका मन नहीं करा पूछ रखने का तो रखेगा दा लैंड ऑफ थंडर बर्ड चाहिए आप हिंदी मीडियम के स्टुएंट क्यों ना हो यह वहां पर यूज कर सकता है आपके पेपर में यह वर्ड भी कई बार देखने को मिला है चाहिए वह हिंद इससे डिपार्टमेंट को इतना फरक नहीं पड़ता कभी-कभी वह हिंदी मीडियम में भी इस टैप के वर्डों का यूज कर लेता है तो इताइट आइट आंसर क्या होगा इसका दाढ़ जलीन भड़ते हैं पूर्शन नमबर 60 और कि निमलिकित में से भारत का कौन सा इस् किस इसमारग को सामिर किया गया था जैपूर इस्थित जंतर मंतर वर्ड़्स 2010 में पूर्शन नमबर एट अपातनी कहां का मुख्य जंजातिये समू है यह आपका अरणचर परदीज और यहां के कुल जंसन का कितनी है 60,000 पूर्शन नमबर नाइन कि भारत में कि अपनाया गया 2006 में देखिये 26 दिसमबर 2004 को हिंद महासागर में आई आई महासुनामी से भारत के पूर्वी 30 परदीज पर भावित हुए थे यह कब आया था सुनामी यह आया था 26 दिसमबर 2004 को शायद आपको इसके बारे में पता भी हो आपने सुनाबी होगा टी सुनामी, सुनामी आया, कहां पर आया था, यह आया था आपके भारत के पूर्वी तखिये परदिसों में, इसमें बहुत बड़ी तबाही मचाई, ठीक है, और भारत में अंतरा से सुनामी चिताबने पढ़ाली को कब से अपनाया गया, यह भी आपको याद रखना है, 2006 से question number 10 है, कि निम्लिखित में से कौन सा सिप्यार्ड, भारतिया नौतेना के लिए युद्ध पोतों का निर्मार करता है, यह करता है कोचिन सिप्यार्ड, question number 11, निम्लिखित में से कौन एक अधिकार का एक एग्जाम्पल है, तो यह है भारतिया रेलवे, question number 12, भारत का उप ग Q. 13 अन्ट्रा कटिक में अनुसंधान करने के लिए भारत सरकार द्वारा इस्तापित अनुसंधान केंद्र का नाम क्या है यह है आपका दच्छली गंगोतरी इसको बोते हैं भाबा प्रमाणु अनुसंदान केंद्र इस्क्रीत है कहां पर फोड़ा सा इसके पहले में बताएं जो है वो आप देख रहे हैं भी है प्रमाणु कारेकरम के संब्ध में नेड़ा लेने के लिए सर्वचंस्था जो है टाटा एटोमिक एनरजी कमिशन्स का अगस 1948 में गठन किया गया इस दिसा में प्रगती तभी प्रारम हुई जब 1954 में ट्रॉम्बे मतलब यह है मुंबई के पास में परमाणु संस्थान की सापना करी गई मुंबई में इसको काउन करते हैं बड़िए मुंबई के पास में इस संस्थान का नाम बदलकर 1960 में भाबा परमाणु अनुसंधान कर दिया गया पहले इसका नाम क्या था और अब इसका नाम क्या है दोनों यह आपको यादत में अभी जो है 1960 में बदलकर इसका नाम बदलकर वर्थ 1960 में रख दिया गया क्या भाबा अनुसंधान केंद्र एक है जाद रखेंगा बच्चों चलिए बढ़ते हैं कि राश्टिया बान माAlrightudla क सब्सक्राइब का मैं फिकल करें ज किते बार्शिया वूटकरा कौन करトा है जो होता है चुनाब का जो काम होता है वो कौन करता है निर्वाचन आयोग चुनाब निर्वाचन आयोग तो कॉमन सी बात है बार से संबंदित बार आपको एक्जाम में देखिए 2012 में आप लक्की था आपको बोला गया राश्ट्रिय बार आयोग किस संबंदित है आपको इस यह आपको होगा बाण से संबंदित तो दोनों ही आपके पास concept के लिए होने चाहिए अगर कोशन उसमें ऐसे नहीं पूछा ऐसे पूछा तो हमको आंसर क्या लगाते हैं आना है वैस्तिक स्कर के लिए सेली गुडी दारजिनिंग हिमालय रेल बोधघया में महाबोध मंदिर सारनात तथा कुशिण नगर में से बोधघया में महाबोध मंदिर को मानने ता दी गई तो आपको याद रखना है आगे बात करते हैं, पुश्कर मेले का अयोजन अजमेर में होता है, पुश्कर मेले का आयोजन अजमेर में और भारत का पर्थम नौसे पर इस्थापित है तो बस बच्चों आज के इस वीडियो में बस के वल इतना ही हमने आज क्या कर गवर करा जनसंख्या एवं नगरी करण जनजाती और विविद यह था इसका भाग सिक्स इससे प्रिवेस वीडियो अगर आपको देखने हैं और हिस्टी से समधित कोई भी व आपको 20-25 वीडियो आपको मिलेंगे उस सब वाच करिए और उससे अधिक वीडियो भी हो सकते हैं आने वाले टाइम में तो उन सब वीडियो को देखिए इंजॉय करिए और प्लीज मन लगा के बढ़ना ठीक है अगर पढ़ाई को आप ऐसे बोज समझ के पढ़ेंगे इस आप अधिर ऑफोल नहीं होगा अगर आप ड्राइविंग करते हैं ड्राइविंग झेक रहे हैं और आपके हाथ में इस टेरिंग आड़ी का या फिर आपके पास में बाइक जो आ पेस परसन को जरूर टश करेगी तो इसलिए डर के साथ आप एक काम करिए काम कोई भी मत करना पहली बात तो यह आप देखी छोड़े बच्चे क्या होते हैं मातर तुम्हारे 18 साल के 16 साल के 15 साल के बच्चे आते लिए स्कूटी चला रहे हैं बाइक चलाने काफी confidence के साथ ओवर टेक करते हैं जिगजग चला इसी के साथ मैं लेता हूँ आप से अलवीदा और कहना चाहूंगा कि अगर आपने चनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो प्लीज दू सब्सक्राइब और प्लीज जरूर करिएगा और आपका कोई भी फ्रेंट कंपेटिशन के त्यारी कर रहा है उन तक इस वीडियो क नहीं वीडियो के साथ में बाई बाई टेकर और अल दे बेस्ट